Hey people, this is Swati तो सबसे पहले मैंने second special generic paper BB MQ में होने वाला है उसके regarding मैं बोलने वाली हूँ तो सबसे पहले मैंने chemistry का generic paper वाला जो है जारा चीज मैंने assignment से लेकर उसके practical सारे जो है मैंने video बना दी हूँ उसका link आपको इस video के description में मिल जागा अगर आपको लोगों को देखना है किसी ने comment किया था कि नहीं generic botany के लिए भी बनाईए तो देखो, मेरा जो है generic, जो second generic paper है वो botany का नहीं है, मेरा chemistry है जो कि मैंने सारा videos बना दिया, जो कि मैंने खुद जो मैंने assignment लिखे है, वो सारे वीडियोस थे वो सारे जो मैंने खुद लिखे है वो ही सारे जो है, मैंने वीडियोस में भी upload किये है ठीके अब रही बाद, botany generic का तो botany generic का जो था, वो मेरा पहले से ही generic paper था botany generic ठीक है तो इस वज़े से मैंने अभी chemistry opt किया है for the second generic paper के लिए तो अगर आप लोगों को botany generic का चाहिए जितनी भी सारी information आप लोगों चाहिए तो मैं आप लोगों को अपनी इस वीडियो के link में सारी चीज मैंने इस वीडियो के description में जाओ सारा link उसमें दिया हुआ है ठीक है क्या क्या दिया हुआ है मैं बता देना चाहती हूँ सबसे पहले तो semester 1 से लेकर semester 4 के जितने भी सारी practicals है ठीक है जितने भी सारी practicals है botany generic के वो आपको वहाँ मिल जाएंगे देखो botany generic में क्या है ना सबसे पहली बात तो आप लोगों को पूरा तो नहीं पूरा नहीं बनाना ठीक है जलसे कि मैंने chemistry के assignment बनाया था उसी तरीगे से सिर्फ एक बनाना है और हर college का अलग-अलग होता है अगर आपके college में कोई भी ma'am ने मतलब कोई भी अगर आपके teacher ने ये नहीं बताया है कि क्या assignment बनाना है तो देखो मैं बताने आपके teacher ने नहीं बताया है कि आप लोगों को क्या बनाना है तो आप लोग क्या करना कि 3-3 question बना देना ठीक है जो कि internal exam as a एक 10 रुपे वाली पतली copy ले ले लेना ठीक है 3-3 question उसमें बना देना और practical में सिर्फ एक एक practical बना देना ठीक है जैसे कि मैंने chemistry में बना same as it is रहेगा ठीक है मेरा जो है botany generic में जितने भी सारे मेने practicals बनाया है ठीक है जितने questions जो है आप लोग previous question के जैसे as a उसे ले सकते हो जितने भी सारे questions है ठीक है मैं उन सब का जो है वीडियो इस वीडियो के description box में उसका link है आप लोग उस पे click किजिएगा और सब देख लीजिएगा तो आप लोगों को botany generic का कोई problem नहीं होगा ठीक है अगर आप लोगों को syllabus जाये तो forever syllabus भी में बता दूंगी कि क्यां से syllabus अगर चाहिए तो फिर मैं उसके लिए एक second syllabus के लिए एक video बनाऊंगी ठीक है अगर आप लोगों को चाहिए तो botany generic के लिए तो मैं syllabus भी बता दूंगी यह जो है यह है आप लोगों का semester 1 का assignment किसी ने comment किया था कि इस botany generic का भी मुझे assignments चाहिए आप लोग बता देजिए ऐसा गली उसने comment किया था तो सबसे पहले तो यह बता दे रही हूं कि यह semester 1 का है ठीके this is for semester 1 के लिए यह आप लोगों का with botany generic जो second generic paper होने वाला है BPMQ University में उसका है ठीके तो आप लोगों इसमें से क्या करो ना कि देखो मेरे पास यह वाला gas paper है तो इसमें से अगर क्या करो ना कि कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो एक topic उठा लो for example आप लोगों ने यह उठा है life cycle of maxinia तो यह पूरा लिख डालो ठीके एक question complete करो मतलब तीन तीन question लेके चलो ठीके तीन question बनाने है तो एक question यह लिख डालो ठीके maxinia के उपर and दो तीन question इस में से जो है तो मैं इसमें पूरा यह चीज आप लोगों कुछ सो कर दे रही हूं तो आप लोगों को हो जाएगा ठीकि आप लोग इसमें से कोईसा भी तीन question यह this is only for semester 1 के लिए है बागे की semester 2, 3, 4 यह समय वीडियो further अभी upload करोंगी तो इस वज इसको मैं फिर से अच्छे से actually इसका भी मैंने वीडियो बनाया हूँ है तो उसका भी लिंक मैं दे दूंगी ठीक है तो बस मैं यही कहना चाहरी थी उसका भी लिंक मैं दे दूंगी इसी इसी वीडियो के description में सारी चीजों का लिंक आप को मिल जाएगा आप जाओ और आप आप लोग बस इसको देख लेना ठीक है सारी यह जो है यह वीडियो के इसके पर कर जो मैंने वीडियो मैं यह मैं और रेडी बना रखी हूँ तो बस आप लोगो को लिंक पे क्लिक करना है description में आपको मिल जाएगा और आप लोगो अच्छे से उसमें वीडियो में जाए ना only for semester 1 ठीक है बाकी मैं semester 2, 3, 4 के लिए फिर से वीडियो बनाऊंगी further ठीक है तो don't worry and subscribe to this channel thanks for watching